दोस्तों नमस्कार, dog unique cafe में आपका स्वागत है। दोस्तों ParvoVirus के बारे में हर कोई जानता है, जो पेट ओनर है, जो डॉग रख रहे हैं या डॉग ब्रीडर है, उनको सबको पता होता है। या कोई इवन नया डॉग खरीद रहा है, नया पपी ले रहा है, तो उनको ये जानकारी प्रोवाइड कर दी जाती है कि आपके पपी को ParvoVirus ना हो जाए, इसलिए आप उसका वैक्सीनेशन करवाएं। तो दोस्तों इसमें लगभग सिम्टम सबको पता ही होता है कि इसमें वॉमिटिंग होती है, डायरिया होता है, बार बार वॉमिटिंग होती है, और जो डायरिया होता है उसमें बदबू आती है काफ़ी ज़्यादा, ब्लडी डायरिया होने लग जाता है। तो दोस्तों इस तरह के सिम्टम हैं, डॉग खाना पीना कम कर देता है, डिहाइड्रेशन काफ़ी हो जाती है। तो ये लगभग सभी को पता ही रहता है। पर आज अपन बात कर रहे हैं, ओनर के व्यू से बात कर रहे हैं कि अपने को किन बातों का ध्यान रखना होगा, अपन जो जो पिल्ले हैं, जो पपी है जिसको ParvoVirus हो गया है, उसकी कैसे केयर करें, उसमें अपन को किन किन बातों का ध्यान रखना होगा। हालांकि जो वेटनरियंस हैं उनको सबको पता होता है कि अपने को क्या-क्या treatment करना है, क्या-क्या जो उसके लिए केयर करनी है, क्या अपने प्रोटेक्शन उसको दे सकते हैं, सब आपको बता दिए जाते हैं। पर फिर भी अपन एक नॉर्मल डिस्कस करते हैं कि अपन इसके बारे में और अपने को क्या नॉलेज अपने को लेना चाहिए, क्या अपन कहाँ गलती करते हैं, कहाँ नहीं करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को भी दबाएं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों कभी-कभी ये होता है कि अपन डॉग की वैक्सीनेशन भी करवा ली है, डिवॉर्मिंग भी अपन करवा रहे थे, डॉग को मल्टीविटामिन भी दे रहे थे, फिर भी ParvoVirus हो गया। और दोस्तों अगर जैसे ही डॉग को ParvoVirus होता है, पपी को ParvoVirus होता है, तो ओनर काफ़ी परेशान होते हैं। और इवन कभी-कभी जो पपी का जो treatment सही समय पे शुरू नहीं होता है तो वहाँ पे क्या है कि जो पपी की डेथ भी हो जाती है। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि एक अपन सामान्य जो केयर कैसे करें। सबसे पहले तो बात करेंगे कि अगर डॉग को फ्लूइड थेरेपी दी जाती है तो कितने एमएल देनी चाहिए, और साथ में टेम्परेचर क्या रहना चाहिए फ्लूइड थेरेपी का, और जो अपन ड्रिप चढ़ा रहे हैं वो कौन सी स्पीड से चढ़ाएं, उसका फ्लो जो है क्या रहना चाहिए। दोस्तों डॉग्स में होने वाला जो ParvoVirus है वो दो स्टेज में होता है। सबसे पहली जो स्टेज है वो है इंटेस्टाइनल फॉर्म और दूसरी है कार्डियक फॉर्म। दोस्तों जो कार्डियक फॉर्म का जो ParvoVirus है उसमें लगभग 80 टू 90% पता ही नहीं चलता है कि कार्डियक फॉर्म का है, उसमें treatment करने का जो मौका ही नहीं मिलता है, डॉग की अचानक से मृत्यु हो जाती है। और जो इंटेस्टाइनल फॉर्म है दोस्तों उसमें अपन क्या है कि जो डॉग की लाइफ अपन बचा सकते हैं, और अगर सही समय पे अपन मैनेजमेंट तरीके से अगर अपन डॉग को अगर treatment देवें, सही समय पे देवें, इलाज शुरू हो जाए तो उसमें डॉग जो बच जाता है। और दोस्तों इसमें डॉग को क्या है कि जैसे मैंने बताया कि इसमें फ्लूइड थेरेपी दी जाती है ताकि इसमें क्या है कि डॉग डिहाइड्रेशन से डॉग की डेथ ना हो, डॉग की जो बॉडी है वो शरीर ज़िंदा रहे और डॉग की जो बॉडी में इम्यूनिटी बने ParvoVirus से लड़ने के लिए। और डॉग अपना अगर डॉग में इम्यूनिटी बन जाती है तो डॉग क्या है कि अपना जो है ParvoVirus से सेफ हो जाता है। तो दोस्तों इसका ParvoVirus का कोई treatment नहीं है, अपन खाली सिम्टमेटिकली treatment दे सकते हैं। डायरिया है, वोमिटिंग है, और सबसे बड़ी बात इसमें आती है डिहाइड्रेशन की। इसमें डॉग को लूज मोशन होते हैं, डायरिया होता है काफ़ी ज़्यादा। इस दौरान डॉग को क्या है कि फ्लूइड थेरेपी दी जाती है ताकि जो फ्लूइड की जो कमी है वो डॉग में न आए। और दोस्तों डॉग को जो फ्लूइड थेरेपी है, जो पप्पी को फ्लूइड थेरेपी दी जाती है वो दिन में दो बार देनी होती है, दो बार भी दी जाती है, कभी कभी तीन बार भी जान जो ज़रूरत पड़ जाती है डिहाइड्रेशन के कारण। अब दोस्तों सबसे बड़ी बात आती है कि अपने को कैसे पता चले कि डॉग डिहाइड्रेट हो गया है, डिहाइड्रेशन है, उसकी पानी, उसके जो बॉडी में पानी की कमी आ गई है। तो दोस्तों अगर अपनी उसकी स्किन अपन देखेंगे उसके जो कानों के पास से या उसके पेट के पास से स्किन को अपन टेंट बना के अपन स्किन को छोड़ेंगे तो अगर वो स्किन नॉर्मल शेप में बड़ा ईजीली आ जाती है, आराम से आ जाती है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर वो धीरे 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 अपनी नॉर्मल शेप में आ रही है, इसका मतलब डॉग जो है डिहाइड्रेट है, वहाँ पे उसको ड्रिप की ज़रूरत पड़ेगी। इसका मैं डिहाइड्रेशन चेक करने के लिए आपको एक अलग सी वीडियो में बना दूंगा, जहाँ पे आप कंप्लीट आप चेक कर सकते हैं कि अपना डॉग इस कंडीशन में डिहाइड्रेट तो नहीं है, फ्लूइड थेरेपी इसको ज़रूरत है कि नहीं है। तो इस पर हम घर पे अपन चेक कर सकते हैं कि फ्लूइड थेरेपी की ज़रूरत है कि नहीं है। पर बेसिकली अपन को लगता है कि डॉग को ParvoVirus हुआ है तो आप घर पे कोई भी रेमेडी का उपयोग न करें, कोई भी treatment न करें। अगर आपने आपके डॉग की लाइफ बचानी है तो तुरंत आप वेटरनरी के पास लेके जाएं, वहाँ डॉग को एडमिट कराएं, उसका इलाज करवाएं, ताकि अपना जो डॉग है वो सेफ जो हो सके। दोस्तों डिहाइड्रेशन के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है। और दोस्तों इसके फ्लूइड थेरेपी के साथ साथ में डॉग को कुछ एंटीबायोटिक्स भी दिए जाते हैं, मल्टीविटामिन्स जो इंजेक्शन भी दिए जाते हैं, वॉमिटिंग रोकने के लिए, उल्टी रोकने के लिए भी इंजेक्शन दिए जाते हैं। पर दोस्तों यहाँ आपके लिए एक नॉर्मल जानकारी है कि अपने कैसे केयर करें, अपने को पता होना चाहिए। अब दोस्तों बात आती है डॉग को फ्लूइड देने की बात। अगर डॉग को फ्लूइड चढ़ाया जाता है तो उस फ्लूइड का टेम्परेचर क्या होना चाहिए। दोस्तों अगर सर्दी का टाइम है, सर्दियों में कभी-कभी देखते हैं कि डॉग को फ्लूइड चढ़ाया जा रहा है, वहाँ पे जो बोतल जिस टेम्परेचर पे थी सर्दियों में उसी टेम्परेचर पे डॉग को चढ़ा रहे हैं, तो डॉग काफ़ी ज़्यादा सर्दी मनाता है, कम कंपाता रहता है। तो वहाँ पे जो हल्की वार्म उसको कर लें जो फ्लूइड जो दिया जा रहा है, ताकि जो फ्लूइड दिया जा रहा है उसका टेम्परेचर और डॉग की जो बॉडी का टेम्परेचर है वो बराबर हो जाए, जिसमें अपने को अच्छे रिजल्ट मिल सकें। और दोस्तों अगर गर्मियों में फ्लूइड चढ़ाया जा रहा है तो गर्मियों में टेम्परेचर जो फ्लूइड का काफ़ी ज़्यादा होता है, प्लास्टिक बोतल में आता है, तो इसलिए क्या है कि अपन कुछ कोल्ड वाटर में कुछ देर के लिए रखें ताकि जो फ्लूइड का जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए, जो डॉग की बॉडी के टेम्परेचर से मैनेज हो जाए, जिससे डॉग को जो है परेशानी ना आए। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात जो अपने इसी बात का ध्यान रखना है, फ्लूइड का टेम्परेचर बहुत ज़रूरी है अपन इसके अच्छे रिजल्ट जो रखने के लिए। नहीं तो दोस्तों कभी कभी ऐसा हो जाता है कि सर्दियों के मौसम में भी डॉग को जो ठंडी है ग्लूकोज वो चढ़ाई जा रही है, या जो गर्मियों का मौसम है वहाँ पे फोर्टी प्लस का जो टेम्परेचर है उस टेम्परेचर की जो ग्लूकोज चढ़ाई जा रही है, तो वहाँ पे दिक्कत आती है। हालांकि जितने भी वेटनरियंस हैं उनको इस बारे में पता होता है कि किस टेम्परेचर पे लगानी चाहिए, किस पे नहीं लगानी चाहिए। पर दोस्तों ये आपके लिए एक सामान्य जानकारी है। दूसरा दोस्तों बात आती है कितना फ्लूइड देना चाहिए। दोस्तों फ्लूइड की जहाँ तक डॉग को रिक्वायरमेंट रहती है वो रहती है चालीस एम एल पर के जी और पर डे के हिसाब से। अगर दोस्तों आपका डॉग है वो पाँच के जी का है तो वहाँ पे अपन दो सौ एम एल उसकी जो फ्लूइड की रिक्वायरमेंट रहेगी पर डे। जो दो सौ एम एल जो है अपन सौ एम एल सुबह देंगे और सौ एम एल अपन शाम को देंगे पाँच के जी बॉडी वेट पे। तो दोस्तों ये तो था कि फ्लूइड थेरेपी की जो रिक्वायरमेंट क्या है, उसका टेम्परेचर क्या रहना चाहिए। अब दोस्तों बात करते हैं इसके फ़्लो की। दोस्तों फ़्लो है, अगर आपने बेहतर रिजल्ट लेने होते हैं तो वहाँ पे फ़्लो इसका बिल्कुल स्लो रखना चाहिए, लगभग एक दो घंटे, दो तीन घंटे का टाइम हो तो उसके दौरान लगानी चाहिए। ऐसे नहीं कि आपने दस पंद्रह मिनट में बोतल फिनिश की, दो सौ एम एल चढ़ाई और ठीक है, काम हो गया। तो दोस्तों ऐसे नहीं है। इसके बारे में अगर आपने अच्छे रिजल्ट लेने हैं पारो में तो डॉग को जो फ्लूइड है वो लगभग डेढ़ से दो घंटे में दो सौ एम एल अगर चढ़ा रहे हैं, डेढ़ से दो घंटे में स्लोली स्लोली चढ़ना चाहिए। अगर इससे भी अगर आप तीन घंटे में चढ़ा सकते हैं तो और भी दोस्तों जो अच्छी बात है। अगर दोस्तों डॉग को फ्लूइड चढ़ाया जाता है तो फ्लूइड थेरेपी में ये होता है कि कौन-कौन से फ्लूइड चढ़ाए जाने चाहिए। और ज़्यादातर क्या है कि जब भी जो डॉग लेके आते हैं, अगर कहीं से रेफ़र होके आया है या किसी जो दूसरी जगह से जो treatment करवा के जो दूसरे वेटनरी के पास शिफ्ट हुए हैं, तो वो बोतल रखते हैं, कहते हैं जी ये एक छोटी बोतल चढ़ाई थी, एक बड़ी बोतल चढ़ाई थी। तो दोस्तों बेसिकली जो छोटी बोतल होती है वो मेट्रोनिडाजोल होती है और एक तरह से एंटीबायोटिक होती है जो पेट के इन्फेक्शन के लिए सबसे बेस्ट है। और दूसरा जो इसके जो शरीर में एनर्जी के लिए डी फाइव या डी टेन या DNS का जो वेटनरियंस है उपयोग करते हैं जो हाँ, उसके डायग्नोस के अनुसार। और दोस्तों जब भी वेटनरियंस द्वारा फ्लूइड थेरेपी दी जाती है, डी फाइव है, डी टेन है या DNS में से, तो दोस्तों इस दौरान क्या है कि पारो वायरस के दौरान अगर ये फ्लूइड थेरेपी दी जाती है तो डॉग को भूखा रखा जाता है, खाली पेट रखा जाता है, जिसमें वेटनरियंस डॉग की कंडीशन के अनुसार आपको बताएंगे कि इसको दो दिन जो इसको भूखा रखना है या तीन दिन रखना है, जिससे क्या है कि डॉग अपना जल्दी रिकवर हो सके। और दोस्तों इसमें एक बोतल और चढ़ाई जाती है RL, जो एक तरह से जो लवण जो साल्ट का काम करती है, जहाँ पे डॉग ज़्यादा वोमिटिंग करता है तो वोमिटिंग के दौरान उनके अंदर सॉल्ट की कमी हो जाती है, तो वहाँ पे दिया जाता है। और दोस्तों ये जो ड्रिप है इसलिए चढ़ाई जाती है कि डॉग फास्ट से फास्ट जो है जल्दी जल्दी पारो वायरस से रिकवर हो, डॉग की जो बॉडी है उसको जीवित रखा जाए और इसी दौरान डॉग के जो शरीर में इम्यूनिटी बन जाए पारो वायरस के पारो वायरस से लड़ने के खिलाफ, और अपना जो डॉग है वो सेफ हो जाता है, डॉग अपना बच जाता है। और दोस्तों ये एक तरह से बेसिक जानकारी है, फ्लूइड अपन कैसे देना चाहिए कैसे नहीं देना चाहिए ये वेटरनरी से डिपेंड करता है, पर ये आपके लिए जानकारी है कि आप पारो वायरस अगर डॉग को हो जाता है तो वहाँ पे कोई भी होम रेमेडी ट्राई ना करें, क्योंकि होम रेमेडी से आपको इसको शायद ही मुझे लगता है कि आपको इसमें रिजल्ट मिलने वाला है। और दोस्तों इसके लिए मैं एक अलग सी वीडियो बनाऊंगा कि अपन डॉग को आईवी कैसे लगानी चाहिए, किस तरह से लगानी चाहिए। हालांकि मैंने एक अलग सी वीडियो डाल रखी है कि आईवी लगते समय कौन सी वेन में लगानी चाहिए, कौन सी में नहीं लगानी चाहिए, जिसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। और दोस्तों ये डॉग था, काफ़ी दिनों से बीमार था, ये जो स्क्रीन पे दिख रहा है, हमने लगभग पाँच दिन तक इसको treatment किया और पाँच दिन तक इसको क्या है कि फास्ट पे रखा, भूखा रखा, और पाँच दिन बाद ये डॉग ये डॉग था दोस्तों बिल्कुल ठीक था, बिल्कुल स्वस्थ था। आप अब ये वीडियो में आप इसको देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।